Hello everyone, welcome to my channel Ethical Sharmaji. आप लोगों ने कई बारी मेरे से एक डाउट पूछा है कि सर कौन सी ऐसी प्रोग्रामिंग या स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज हमें करनी चाहिए जो कि हमें Cybersecurity के एरिया में मूव इन करने के लिए, या फिर अगर आप पहले से प्रोफेशनल हैं तो कौन सी लैंग्वेजेस पर फोकस करना चाहिए। तो आज के वीडियो में बात करेंगे top 3 programming slash scripting languages की, जो कि आपको Cybersecurity के एरिया में मूव इन करने के लिए हेल्प करेगा और अगर आप प्रोफेशनल है तब भी आपको हेल्प करेगा अपनी स्किल को अपग्रेड करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो थर्ड नंबर की जो लैंग्वेज है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है या स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, वो है php मेरे अकॉर्डिंग। अगर आप वेब एप्लीकेशन सिक्योरिटी में जाना चाहते हैं या फिर आप एक प्रोफेशनल हैं वेब एप्लीकेशन सिक्योरिटी में, तो आपको पता है कि कई सारी वेबसाइट्स php language को यूज़ करके डेवलप होती हैं। तो अगर आप उन, अगर उस लैंग्वेज का आपको बैकग्राउंड पता है, अगर फ्लो पता है, ज़रूरी नहीं कि आप मास्टर हो उस लैंग्वेज में, बट अगर आपको पता है कि ऐसे प्रोग्रामिंग करी जाती है, ये उसका फ्लो होता है, और उसी के साथ साथ अगर आपको H T M L, C S S, JavaScript और एस क्यू एल जैसे जो कि बैक एंड हो गया आपका, वो सारी का आइडिया है, तो आप वेब एप्लीकेशन सिक्योरिटी में बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं नंबर टू की। नंबर टू मेरे लिए है सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अब ऐसा क्यों? क्योंकि अभी भी 90% ऑफ द लाइब्रेरीज और जो हमारा ओएस लिखा गया है वो सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज़ करके लिखा गया है। तो इसीलिए अगर आपको जैसे बफर ओवरफ्लो जैसे अटैक करने हैं तो आपको अगर सी आती है और आपको एक बेसिक उसका फंक्शनल फ्लो पता है, आपको पता है कि कैसे प्रोग्राम लिखा जाता है, लिखा हुआ प्रोग्राम अगर आपको समझ आता है तो सबसे बढ़िया बात है आपके लिए। नंबर वन पर आती है python. क्यों? क्योंकि python एक ऐसी लैंग्वेज है जिसको मल्टीपर्पज़ लैंग्वेज भी बोलते हैं, उसको सीखना बहुत ही ज़्यादा आसान है कंपेरेटिवली अगर आप सी, सी प्लस प्लस, जावा को सीखते हो तो। python इजी टू लर्न है। दूसरी चीज़ python की आपकी कि जो python है उसमें एक्सप्लॉइट्स लिखे जाते हैं, तो एक्सप्लॉइट्स डेवलपमेंट क्योंकि python में होता है, तो अगर आपको उनको ट्वीक करना है किसी भी एक एक्सप्लॉइट को, तो आपको python आनी चाहिए। python आसानी से सीखी जा सकती है। python आपका आगे भी काम आएगी। लेट से आप Cybersecurity एरिया में हो अभी, लेकिन आपको मूव करना है डेटा साइंस में, तो तब भी आपको काम आ सकती है। ठीक है। कुछ ऑनरेबल मेंशंस जो कि प्रोग्रामिंग या स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस के हैं, वो है पहला जावास्क्रिप्ट, जो इन तीनों के अलावा जो मैं सजेस्ट करूँगा, पहला है जावास्क्रिप्ट, क्योंकि जावास्क्रिप्ट अटैक्स जैसे ब्राउजर बेस्ड अटैक्स होते हैं, जैसे क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग, तो अगर आपको आती है तो आप बहुत अच्छे से उसमें मास्टरी कर सकते हैं। क्रॉस साइट स्क्रिप्टिंग अटैक को आप एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, आप रेमेडिएशन में हेल्प कर सकते हैं अगर आपको लैंग्वेज आती है तो।
ठीक है, आपकी जो दूसरी लैंग्वेज बची वो है बैश, या तो बैश या फिर पावर शेल। अगर आप एक बिगिनर टू इंटरमीडिएट लेवल पर हैं तो आप बैश स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज को सीखें। आप अपना एक एन मैप जैसा एक कोई अपना स्कैनर बना सकते हो, पोर्ट स्कैनर, आप नए नए प्रोग्राम्स लिख सकते हो, चीज़ों को ऑटोमेट कर सकते हो। लेकिन अगर आप एडवांस लेवल पे हो, जैसे एक्टिव डायरेक्टरी हैक करना, इंटरनल नेटवर्क पेनिट्रेशन टेस्टिंग करना, तो आपके लिए पावर शेल बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और जो last but not the least, अगर आप असेंबली लैंग्वेज को सीखते हो, अगर आप एक ऐसे प्रोफेशनल हो जो कि Cybersecurity के फॉरेंसिक्स एरिया में जाना चाहता है, या फिर थिक क्लाइंट पेनिट्रेशन टेस्टिंग करना चाहता है, या फिर उसको रिवर्स इंजीनियरिंग में बहुत ज़्यादा मतलब इंटरेस्ट है, या फिर आपको आपने देखा होगा कि एग्जीक्यूटिबल्स को उस उन्होंने बाईपास करा होता है, जैसे पैच करा होता है, क्रैक करा होता है, तो ये सारे अगर आपको असेंबली लैंग्वेज आती है तो आप कर सकते हो। तो असेंबली लैंग्वेज मेरे हिसाब से आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको इन इन फील्ड में जाना है तो। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में करेंगे कुछ और ऐसी इंपॉर्टेंट डिस्कशन। तब तक के लिए stay tuned, keep learning, bye bye.